ये देखिए बेटा, ये देखिए बेटा, अब बात ये आती है हम्म कि सर हम इसमें क्या क्या पढ़ने वाले हैं। हमने आपने हमें रजिस्ट्रेशन बता दिया, आपने हमें सप्लायर बता दिया, आपने हमें रेसिपिएंट बता दिया, आपने हमें आउटपुट टैक्स लायबिलिटी बता दी, आपने हमें इनपुट टैक्स क्रेडिट बता दिया, आपने हमें सीमलेस फ्लो ऑफ आईटीसी बता दिया, आपने हमें बता दिया कि यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी कैसे होता है, सारा बता दिया आपने एक सिंपल से पेज के अंदर। बिल्कुल ठीक है बेटा। अब हम देखते हैं कि बेटा जैसे जैसे कोई भी एक्ट होता है, जैसे हमने कॉन्स्टिट्यूशन की बात की, कॉन्स्टिट्यूशन में हमने पढ़ा आर्टिकल 265, आर्टिकल 246, आर्टिकल 245, देन उसके अंदर सेवन सेवन प्रोविजो के अंदर लिस्ट वन, लिस्ट टू, लिस्ट थ्री, ठीक है। तो एक नाम दिया होता है ना हर चीज को कि यार किस हम किसी को आइडेंटिफाई कैसे करें। जैसे मैंने आपको बताया कि जीएसटी में आपको आइडेंटिफाई कैसे किया जाएगा, तो बेटा ऐसे ही करते हैं कि नम, उसका नंबर ले लेते हैं हम, जीएसटी नंबर ले लेते हैं, ठीक है। एक सेकंड बेटा पानी पी लूँ। अंकित सर पेपर में recent budget first Feb allocation का भी पूछेंगे क्या? Answer is no. Akshay first Feb को इंटरिम बजट आएगा? Answer is yes. Akshay final budget नहीं आएगा? आएगा once the government will be formed. जो इस बार के इलेक्शंस हैं बेटा अप्रैल मिड से स्टार्ट होंगे आई बिलीव, और जैसे ही गवर्नमेंट फॉर्म हो जाएगी तो प्रोबेबली जैसे ही रिजल्ट आएगा जो भी गवर्नमेंट बनेगी उसके एक महीने के अंदर अंदर मैक्सिमम जो पहला बजट, जो पहला सेशन होगा उसमें फाइनल बजट आ जाएगा, ठीक है। डोंट वरी, आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ये वाला बजट रेलेवेंट नहीं है, नॉलेज पर्सपेक्टिव से बिल्कुल है, एग्जाम पर्सपेक्टिव से नहीं है, ठीक है बेटा। हाँ, तो जैसे बेटा मैंने बताया कि जैसे अगर किसी को आइडेंटिफाई करना है तो एक नंबर्स होते हैं, ठीक है। जैसे आपको मुझे फोन करना है तो कैसे करोगे? मैं आपको एक नंबर दे दूँगा, तो वो एक नंबर मेरे लिए हो गया। सिमिलरली बेटा किसी भी एक्ट के अंदर ना अगर हमें जानना है कि ये बात कहाँ पे लिखी गई है तो वो हम लिखते हैं बेटा सेक्शन के अंदर हम बोलते हैं उसको सेक्शन। जैसे आपके स्कूल में होता था, आप पढ़ते थे किसी स्कूल में या क्लास में, तो आपके लिए एक होता था ना, आप सिक्स्थ बी में हैं तो आपका होता ना, आप आपकी क्लास कौन सी है, क्लास है आपकी सिक्स्थ, सेक्शन होता है ना कि सेक्शन कौन सा है आपका, तो आप बोलते थे सर मैं तो सिक्स बी में पढ़ता हूँ या इलेवेंथ ए में पढ़ता हूँ, मैं इलेवेंथ बी में पढ़ता हूँ, इलेवेंथ सी में पढ़ता हूँ, ठीक है, तो उसको हम सेक्शन बोलते थे। सिमिलरली बेटा एक्ट में भी क्या होता है, हर एक चीज को, हर एक कंटेंट को, हर एक लॉ को एक सेक्शन में अलोकेट किया गया है। जैसे हम बात करें रजिस्ट्रेशन की पूरी बातें, रजिस्ट्रेशन की सारी बातें हमारी इन सेक्शंस में लिखी गई हैं, सेक्शन 22 से लेकर के सेक्शन 30 तक, सेक्शन 22 से लेकर के सेक्शन 30 तक, ठीक है बेटा। अब सेक्शन 22 क्या कहता है? सेक्शन 22 कहता है पर्सन्स लाइबल फॉर रजिस्ट्रेशन, मतलब कौन कौन लोग जीएसटी नंबर लेने के लिए लाइबल हैं। हम ये सारी चीजें सेक्शन 22 में पढ़ेंगे। आगे क्या कहता है? Persons not liable for registration, section 23 बोलता है कि कौन से लोग लाइबल ही नहीं है जीएसटी नंबर के लिए। जैसे मैंने आपको कल एक एग्जांपल दिया था कि आपके पापा ने आपको बोला कि बेटा ये काम कर दो, ठीक है, तो आप भी तो एक अपनी सर्विसेज दे रहे हो उनको, तो क्या आप जीएसटी नंबर लेने के लिए आप लाइबल हो गए? The answer is no. But कुछ बच्चों ने बोला कि सर वो हमने ना प्यार में वो काम नहीं किया था, मा-, आ, डर से वो काम किया था, ठीक है। तो the point, the answer is, the of course the answer is no that, uh, you are not taking the GST number if you are doing such kind of services. तो हम सारी चीज, वो सारी सर्विसेज हम यहाँ पे देखेंगे कि कौन-कौन लोग नंबर लेने के लिए लाइबल नहीं है। तो सेक्शन, सेक्शन याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ सेक्शंस याद रखने की जरूरत नहीं है। अगर आपको याद करना है this is well and good, but not relevant. Repeating my statement, exams में अगर आपको सेक्शन कोट करना है and you are 110% sure that this is the right section, please quote it. If you don't remember, please don't quote it. गलत सेक्शन लिखने, लिख के मत आना, ठीक है। अगर या नहीं लिखोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। सेक्शन 24 बोलता है compulsorily registration in certain cases. 22 ने क्या बोला, किसको लेना है, 23 ने बोला नहीं लेना है, 24 ने बोला किसको तो जरूरी लेना ही लेना है, किसको लेना ही है नंबर, वो हम यहाँ पे भी देखेंगे। आगे बोलता है प्रोसीजर क्या है, सर नंबर तो ले ले ठीक है, कैसे लेंगे वो तो बता दो आप हमें। बिल्कुल इस सेक्शन हमें बोलता है सेक्शन 25 कैसे लेना है। सेक्शन 26 बोलता है deemed registration, there are certain situations जहाँ पे ये माना जाएगा कि आपके पास नंबर है, आपको नंबर ले, मतलब लेना पड़ेगा आपको, ठीक है।
Section 27, special provisions relating to casual taxable persons and non resident taxable person. मतलब बेटा यहाँ पे ना दो चीजें और बताता हूँ, जैसे एक तो हो गया नॉर्मल जिनका काम चलता रहता है, ठीक है, कुछ लोग होते हैं जो कुछ टाइम काम करते हैं सीजन वाइज, 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने, उनका काम पूरे साल नहीं होता, तो वो लोग क्या करते हैं, कैजुअल नंबर ले लेते हैं, कैजुअल 3 महीने के लिए, ठीक है। अब कोई मान लो नॉन रेजिडेंट है, उसको वो भी काम कर रहा है इंडिया में, नॉन रेजिडेंट है ना, बाहर से कोई बंदा आगे काम कर रहा है इंडिया से बाहर से, ठीक है, तो क्या उसको नंबर लेना है? यस, उसको भी लेना है। आप बिजनेस करो मेरे देश में, बिजनेस देके आप रेवेन्यू कमा रहे हो, मुझे भी मेरा हिस्सा दो, सरकार बोलती है, क्लियर, ठीक है। वो बातें लिखी हुई है सेक्शन 27 में। 28 में क्या बोलता है, अमेंडमेंट ऑफ रजिस्ट्रेशन, मतलब आपने नंबर ले लिया, आपने अपनी जो डिटेल दी थी सारी वो यहाँ पे दी थी, लेकिन अभी आपको लग रहा है 4 साल के बाद कि ना हम अपना एड्रेस जो वो चेंज कर रहे हैं, हम अपना एड्रेस चेंज कर रहे हैं, ठीक है, तो वो आप इस सेक्शन के थ्रू कर सकते हो। मैंने क्या बताया था, हर एक चीज कहीं ना कहीं लिखी हुई है, अगर नहीं लिखी हुई है तो कुछ है ही नहीं फिर वो चीज। इसीलिए बेटा अगर आप देखोगे सारी बातें कहीं ना कहीं लिखी हुई हैं, जो सरकार के पास पावर आ रही है टैक्स लगाने की वो भी कहाँ लिखी हुई है, आर्टिकल्स के अंदर, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखी हुई है। सिमिलरली हम जो जीएसटी पढ़ रहे हैं सारी चीज यहाँ पे लिखी हुई हैं, नंबर लेना है नहीं लेना है, कंपलसरी लेना है, प्रोसीजर क्या है, deemed registration, casual taxable person, कोई चेंज करना है तो यहाँ से कर लो आप, ठीक है। सेक्शन 29, कैंसलेशन और सस्पेंशन ऑफ रजिस्ट्रेशन। सरकार बोलती है कि सर आपने ना जो नंबर लिया है ना, आप गलत काम कर रहे हो, मतलब आप कुछ मलिशियस एक्टिविटी कर रहे हो, फ्रॉड कर रहे हो सरकार के साथ, हम आपका नंबर कैंसिल कर देंगे या फिर सस्पेंड कर देंगे, जो भी सिचुएशन होगी वो करेंगे। ये सरकार कर रही है बेटा, यहाँ पे कौन कर रहा है, हम कर रहे हैं। Revocation of cancellation of registration, अच्छा सॉरी सॉरी हाँ ठीक है, तो रिवोकेशन का काम यहाँ पर होता है बेटा, कैंसिलेशन का सेक्शन 30 के अंदर। तो ये सारी चीजें हम रजिस्ट्रेशन के अंदर कवर करेंगे बेटा। बेटा लाइव, लाइव क्लास की पीडीएफ आपको कंटेंट सेक्शन में मिलेगी, सॉरी कंटेंट सेक्शन में क्लास वाइज, जैसे हमने जो पहले कल परसों किया वो मिल जाएगा आपको, आज की क्लास आपको, बट ये सारी चीज़ें बेटा कल अपलोड होंगी, since today is weekly off at the centre, तो सारी चीज़ें आपको कल मिल जाएंगी, ठीक है, कल सारी सारी चीज़ें अपलोड हो जाएंगी। ये समझ में आ गया बेटा?